हेलो छात्रों, आज हम पढ़ेंगे न्यूटन द्वारा दिए गए गति के नियम। न्यूटन द्वारा तीन नियम दिए गए, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। पहला नियम क्या कहता है कि यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में रखी हुई है तो वह जब तक विराम अवस्था में रखी रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना कार्य ना करे। ऐसे ही जैसे अगर कोई भी वस्तु समान चाल से चल रही है तो वह वैसे ही चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य ना करे। जैसे ग्राउंड पर बॉल जब गुड़कती है तो वह घर्षण बल के कारण एक जगह जाकर रुक जाती है। उसी प्रकार जैसे गाड़ी अचानक से चले तो उस पर जो व्यक्ति बैठा है वो पीछे गिर जाता है। दूसरा नियम है कि यदि किसी वस्तु पर आरोपित बल उस वस्तु के द्रव्यमान तथा उसमें बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। इसका उदाहरण है, इसका उदाहरण एग्जाम्पल एफ बराबर एम इंटू ए। एम का मतलब है उस वस्तु का वजन और ए का मतलब है एक्सेलरेशन, त्वरण। और त्वरण जो वेग में होने वाले परिवर्तन की दर त्वरण कहलाती है। तीसरा नियम, जब कोई व्यक्ति या वस्तु किसी दूसरी वस्तु पर बल लगाता है तो दूसरी वस्तु के द्वारा भी पहले व्यक्ति या वस्तु पर उतना ही बल विपरीत लगाया जाता है, अर्थात प्रत्येक क्रिया की प्रतिक्रिया होती है। जैसे कि बंदूक से गोली चलना।